हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्पाइसी और चटपटा पकौड़ी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। ठंड के मौसम में गर्मा गर्म पकौड़ी बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। इसे बनाना बहुत ही इजी और सिंपल है। ये पकौड़ी बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनता है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने एक कप चने लिए थे। इस कप से मैंने एक कप चने दाल लिए थे। इस चने दाल को मैंने रात भर भिगो कर अच्छी तरह से रख दिया था, तो ये अच्छी तरह से फूल गया है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप दो घंटे के लिए भी इसे भिगो कर रख सकते हैं। अब इस चने दाल को हमने अच्छी तरह से पानी से वॉश कर लिया है और इसको अच्छी तरह से छान लिया है। अब यहाँ पर लेंगे हम मिक्सी जार और इसमें हम चने दाल को डालेंगे। चने दाल का पकौड़ी बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनता है। चने दाल को डालने के बाद अब इसमें हम डालते हैं चार हरी मिर्ची। अगर आपको तीखा कम पसंद है तो आप इसके जगह दो हरी मिर्ची डाल सकते हैं। और यहाँ पर नौ से दस लहसुन की कली लिए हुए हैं, इसको भी हम इसमें डाल देते हैं। मैंने यहाँ पर मिर्ची और लहसुन को अच्छी तरह से डाल दिया है। अब इसमें हम डालते हैं पानी। हमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है और इसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है दोस्तों। अगर दाल को पीसते समय थोड़ा सा पानी का ज़रूरत पड़े तो और भी डाल सकते हैं इसमें दोस्तों, और इसे अच्छी तरह से हमें पीस लेना है। हमें ज़्यादा महीन इसे नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा इसे रखना है। तो इस तरह से हमें तैयार कर लेना है। अब इसे एक दूसरे बर्तन में हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं। दाल को दरदरा पीसने से ये बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनता है। अब यहाँ पर हम डालते हैं दो चम्मच बेसन। दो चम्मच इसमें बेसन डाल के बनाएंगे तो ये जो पकौड़ी है ना, बहुत ही बढ़िया बनता है। अगर आपके पास बेसन नहीं है तो आप यहाँ पर चावल के आटा भी डाल सकते हैं। और इसके बाद हम डालते हैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर और नमक हम डालते हैं स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा डालेंगे हम भुना हुआ जीरा पाउडर। थोड़ी से डालते हैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर। हमें इसमें ज़्यादा लाल मिर्च पाउडर नहीं डालना है क्योंकि मैंने इसमें हरी मिर्ची डाली हुई है। और इसके बाद हम डालेंगे एक कप बारीक कटा हुआ प्याज। ये सभी चीज़ों को हमें इसे अच्छी तरह से इसे मिला लेना है। तो इसे हमें हल्के हल्के हाथों से मिलाना है दोस्तों। ये बहुत ही अच्छी तरह से एकदम क्रंची पकौड़ी बन के रेडी होता है। मैंने इसमें ज़्यादा मसाले का इस्तेमाल नहीं किया, बहुत ही कम मसाले डाले हैं। और वैसे मैंने घर के ही मसाले डाले हैं इसमें। मैंने यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब चलिए इसे हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ देखिए दोस्तों, तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब इसमें एक एक करके मैं पकौड़ी को यहाँ पर डालती हूँ।
आप इस पकौड़ी का शेप गोल शेप में भी दे सकते हैं। मैंने यहाँ पर हल्का सा इसे चिपटा कर लिया है। इस तरह से मैंने इसे फ्राई किया है। आप यहाँ पर चाहे तो हाथों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ स्पून का इस्तेमाल किया है। बहुत ही जल्दी और झटपट बनने वाला ये रेसिपी है। वैसे यहाँ पर गैस का हम लो टू मीडियम फ्लेम करेंगे और इसे अच्छी तरह से हमें ब्राउन कलर होने तक हमें फ्राई कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता इसे अच्छी तरह से दोनों तरफ से उलट पलट करके हमें फ्राई करना है दोस्तों, ताकि ये जो पकौड़ी है अंदर से एकदम कुक हो जाए और ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी एकदम हो जाए। तो इस तरह से हमें दोनों तरफ से पलट करके हमें इसे फ्राई कर लेना है। यहाँ पर आप पकौड़ी का कोई भी शेप दे सकते हैं। यहाँ पर आप गोल शेप भी इसका दे सकते हैं। मैंने इसे हल्का सा चिपटा कर लिया है और इस तरह से पकौड़ी जो बनता है बहुत ही बढ़िया बनता है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो पकौड़ी है बहुत ही अच्छी तरह से एकदम कुक हो गया है और यहाँ पर देख ही सकते हैं इसका एकदम कलर भी बहुत अच्छे तरह से चेंज हो गया है। तो ये जो पकौड़ी है बहुत ही बढ़िया से बन के रेडी हो गया है दोस्तों। बहुत ही कम सामानों से मैंने घर पर ही इसे बहुत ही अच्छी तरह से टेस्टी पकौड़ी बनाया है। तो ये पकौड़ी बनके अच्छी तरह से रेडी हो गया है। अब चलिए इसे हम सर्व करते हैं। इस पकौड़ी को मैंने यहाँ पर टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। आप चाहे तो इसे हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं। वैसे चने दाल का पकौड़ी बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों, एक बार ज़रूर इसे ट्राई कीजिए। चने दाल का पकौड़ा हमारा बहुत ही अच्छी तरह से रेडी हो गया है। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी दोस्तों, प्लीज़ हमें कमेंट करें। I hope कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.